नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है RTI Gyan चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि सीडीआर यानी कॉल डिटेल्स की जानकारी आरटीआई से कैसे प्राप्त कर सकते हैं। क्या सीडीआर call Details आरटीआई के दायरे में है या नहीं? यदि है तो आरटीआई से जानकारी कैसे प्राप्त कर सकते हैं? दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी और ज्ञानवर्धक लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि सीडीआर कॉल डिटेल्स का मेंटेनेंस एक टेलीफोन ऑपरेटर द्वारा किया जाता है। यह एक निजी यानी प्राइवेट कंपनी होता है जो कि सार्वजनिक प्राधिकरण के दायरे में नहीं आता है। दोस्तों, सीडीआर एक सार्वजनिक सूचना का हिस्सा नहीं है। यह वास्तव में एक व्यक्तिगत जानकारी है, इसलिए लोक सूचना अधिकारी soochna ka adhikar Adhiniyam के तहत इसका खुलासा नहीं कर सकता है जब तक कि व्यक्तिगत जानकारी का कुछ हिस्सा सार्वजनिक महत्व या व्यापक हित का ना हो। दोस्तों, यदि आप soochna ka adhikar Adhiniyam के तहत कॉल विवरण यानी कॉल रिकॉर्ड चाहते हैं तो आपको यह साबित करना होगा कि सूचना व्यापक जनहित में है और इसका खुलासा करना आवश्यक है। दोस्तों, एशिया उमेर नट्टुकलिंगम बनाम बीएसएनएल मामले में केंद्रीय सूचना आयोग ने कहा है कि यह कहने की ज़रूरत नहीं है कि कॉल विवरण व्यक्तिगत जानकारी है और इस जानकारी का खुलासा केवल व्यापक जनहित में किया जा सकता है। प्राथमिकी दर्ज करने के बाद कॉल डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि तब सीडीआर एक महत्वपूर्ण साक्ष्य बन जाएगा। यह अपराध और अपराधी के बारे में भी कुछ प्रासंगिक जानकारी दे सकता है, इसलिए यह सीडीआर प्राप्त करने में एक व्यापक जनहित स्थापित करेगा। दोस्तों, soochna ka adhikar Adhiniyam की धारा आठ एक किसी तीसरे पक्ष की जानकारी का खुलासा करने पर रोक लगाती है। धारा आठ के उपखंड जे के अनुसार एक नागरिक को व्यक्तिगत जानकारी प्राप्त करने का कोई अधिकार नहीं है जब तक कि जानकारी सार्वजनिक हित न हो। दोस्तों, गोयल बनाम केंद्रीय लोक सूचना अधिकारी में केंद्रीय सूचना आयोग ने कहा था कि सेवा प्रदाता अपने ग्राहकों की गोपनीयता की रक्षा करने के लिए बाध्य है। यह किसी भी मोबाइल या टेलीफोन कनेक्शन से संबंधित तीसरे पक्ष की जानकारी का खुलासा नहीं कर सकता है।
इस जानकारी को आरटीआई अधिनियम की धारा आठ एक जे के तहत छूट दी गई है, जब तक कि तीसरा व्यक्ति इस तरह के प्रकटीकरण में व्यापक जनहित नहीं दिखाता है।